हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपकेड़ेकर है मैं मनोविकार सेख्स रोग संमोहन वैसन मुक्ति तग्य हूं मैं आपको एक बात बताने वाला हूं कि आपके रिजल्ट्स जूटने बोलते हैं आपके रिस्ते बराबर चल रहें नहीं चल रहें आपके द्हन्दा बराबर पिद हका जो भी आपके जिवन में हो रहा हैं जो भी आप काम कर रहे हहı कुछ चल रहा है कुछ नहीं चल रहा है सभी हमको एधि उसका assessment करना है उसको जोरा लेना उसका तुमको देखना पढ़ेंगा results results क्या है मतलब आकड़े क्या है समझे खाथा cricket अर अच्छा cricket खेल रहा है और दिन बर अच्छा cricket खेला तुमको मालूम कैसे बढ़ेंगा कि उसने अच्छा cricket खेला है उसकी results पर से उसने रन किते निकाले एक अधा LIC agent है वो दिन भर घुम रहा है दिन भर घुम रहा है लोगों को LIC का plan बता रहा है है पॉली से लेने के लिए बोर रहा है सुबह आठ बजे से लेकर रात को बारा बजे तक घुम रहा है लोगों को plan बता रहा है है मौत hard work किया कड़ी मेहनत किया उसने LIC उसको शाम कूच चेक देने वाली नहीं है कि वह तेरा इतना इतना commission हो गया उसके results क्या है मतलब वो कोई result लाता कि नहीं लाता को insurance का plan बेचके उसने check लाया कि नहीं लाया तभी उसको commission मिलेगा तो जिन्दगी में आप कितना काम करते हो कितनी कड़ी मेहनत करते हो इसके उपर अपना जीवन बराबर चल रहा कि नहीं चल रहा हो समझता नहीं है तो आप results क्या produce कर रहे हो आप अमीर है कि नहीं हो आपको बहुत खुशी हो रही कि नहीं हो आपका वजन बराबर है कि नहीं है आप तंदुरुस्त की है कि नहीं है results बताओ तो मालूम पड़ेगा और results से फिर आपको feedback मिलता है कि मैंने क्या करना चाहिए कि मेरा वजन ज्यादा है तो मैं कितना भी कुछ कसरत कर रहा हूं कुछ जीम में जा रहा हूं कुछ भी कर रहा हूं मगर वजन ही ज्यादा है तो मैं जो कर रहा हूं बराबर नहीं कर रहा हूं कि मेरे results जूट नहीं बोलते results बोल रहे है कि आप जो कर रहे हो बराबर नहीं तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा धंदा चलता नहीं है धंदे में मैं बहुत हार्ड वर कर रहा हूं मगर धंदा चलता नहीं है पैसा नहीं आ रहा है cash flow नहीं है तो आपको देखना पड़ेगा कि मुझे sales trending करनी है धंदे में मेरा क्या effective actions है क्या ineffective actions है क्या करने से मेरा धंदा चलेगा क्या करने से माल भिकेगा वो results से ही feedback मुझे मिलेगा तो results कभी जूट नहीं बोलते results will tell you the facts तो हर दम आपको आपके सामने जो भी आप काम कर रहे हो आपके सामने results होना जुरूरी है कि मैरा results क्या है मेरे आकडों में जो उसका outcome आता है उसका result आते हो क्या है statistics कोई भी काम का तो जो भी आप काम कर रहे हो उसमें आपकी एक नजर जो है वो results के उपर है और एक नजर जो है वो काम के उपर है क्योंकि आप सिर्फ results के तरफ देखेंगे तो काम अच्छा नहीं होगा और सिर्फ काम के तरफ देखेंगे और देखेंगे नहीं तो भी नहीं चलेगा कोई अच्छा क्रिकेटर जो है वह अपने स्कोर बोड के तरफ देख रहा है कितना स्कोर हो गया कितना स्कोर हो गया तो वह बाल के ऊपर अपना फोकस नहीं कर आपके रिजर्ट्स भी आपके सामने होना जरूरी है ताकि हम हमारे खेल में या जो भी हम काम कर रहे है उसमें वहां सुधार कर सकेंगे तो विशे यह है आज का कि मैंने भी बता है वो कि रिजर्ट्स जूटने बोलते हैं कि हमने बढ़ा कि कर्वनयवाधिका रास्ते माँ फलैशुक अदा आचना किता में ब tiếp रॉच्व करो यह चिंता को बड़ाऊ करो है कम को पाज रखना पड़ेंगा थud Miles y min जिन जर रहा है कौंसा काम नहीं हो रहा है वह अधिदिक 2024 के पृति देखना पड़ेगा और वांसे हमारे कभीटके मेंहें कर्थिमें बदल ना पड़ेगा तो आप देखेगा कि आपके पढ़ाय में आपके धंदे में आपके हल्थ में समझाए आपका धंदा परावर नहीं चल रहा है कैश्वलो नहीं हो रहा है तो आप sales training लेंगे आप देखेगे कि मेरा धंदा क्यों नहीं चल रहा है मुझे क्या करना बढ़ेगा मैं लोगों से बात कैसे करता हूं मेरी credibility है कि नहीं है customer satisfaction है कि नहीं है मैं लोग क्या कमी है कि जिसके बज़ना नहीं चला क्यों कि results जूट नहीं बोलते तो यह जहां जहां जिनको जिनको problem से आपके संपर्व में काफी लोग हों कि जिनको यह problem है कि results बड़ाबर नहीं आ रहे काम बड़ाबर नहीं होना तो यह balance कैसे करना इसके लिए यह वीडियो जरूर शेर करो subscribe करो thank you very much